क्या इद्दत का टाइम खत्म होने के बाद एक मुस्लिम महिला सीआरपीसी के सेक्शन 125 सीआरपीसी के तहत मेंटेनेंस का दावा कर सकती है? कुछ इसी तरह का मामला था इलाहाबाद हाई कोर्ट के सामने। आज हम बात कर रहे हैं case Razia versus state of UP case के बारे में और इस केस की सुनवाई ऑनरेबल जस्टिस करुणेश सिंह पवार की बेंच कर रही थी। लखनऊ में इलाहाबाद हाई कोर्ट ने माना कि एक तलाकशुदा मुस्लिम महिला इद्दत की अवधि समाप्त हो जाने के बाद जब तक कि वो दूसरी शादी नहीं करती, सीआरपीसी के सेक्शन 125 के तहत अपने पति से मेंटेनेंस पाने की हकदार होती है। High court additional session court Pratapgarh के द्वारा पारित किए गए judgement के खिलाफ रिवीजन पिटीशन पर सुनवाई कर रही थी। इस मामले में ट्रायल कोर्ट ने सीआरपीसी के सेक्शन 125 के तहत एक मुस्लिम महिला की एप्लीकेशन को स्वीकार कर लिया। पांच मामलों पर फैसला सुनाने के बाद अपील कोर्ट ने मुस्लिम महिला को दिए गए एक हजार रुपए के मेंटेनेंस को रद्द कर दिया था। कोर्ट ने डैनियल लतीफी और another versus union of India के केस में सुप्रीम कोर्ट के फैसले का हवाला दिया था। इस केस में रिवीजन कोर्ट ने केवल इस आधार पर रिवीजन की इजाजत दी थी क्योंकि पति ने पत्नी को तलाक दे दिया था, इसीलिए कहा गया कि वो मुस्लिम महिला अधिनियम 1986 के द्वारा बेनिफिट उठा सकती हैं। निचली कोर्ट में ये कहा गया कि महिला ने तलाक को स्वीकार कर लिया था और वो मुस्लिम महिला अधिनियम के प्रोविजन के तहत नहीं आती, इसीलिए सीआरपीसी के सेक्शन 125 के तहत उसकी याचिका को खारिज कर दिया गया। लेकिन हाई कोर्ट ने कहा कि सेक्शन 125 सीआरपीसी के तहत ये प्रोविजन तलाकशुदा मुस्लिम महिला पर भी लागू होता है। इसके अलावा शबाना बानो मामले में भरोसा जताते हुए हाई कोर्ट ने ये कंक्लूजन निकाला कि एक तलाकशुदा मुस्लिम महिला सीआरपीसी के सेक्शन 125 के तहत अपने पति से मेंटेनेंस मांग सकती है, भले ही इद्दत की अवधि समाप्त हो गई हो, लेकिन उसने दूसरी शादी ना की हो। judgement की पीडीएफ कॉपी का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां से इसे डाउनलोड कर सकते हैं। वीडियो इन्फॉर्मेटिव है तो आप इसे लाइक, शेयर और channel को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा।